आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके Instagram अकाउंट के क्या पासवर्ड हैं, कैसे आप मालूम कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने Instagram को ओपन कर लेंगे, उसके बाद आप अपने प्रोफाइल पे आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र नेम के बगल में आपको एक थ्री लाइन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर में ही सेटिंग का ऑप्शन है, तो यहाँ पे भी आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक सिक्योरिटी का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेव लॉगिन इन्फो, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे आपको सेव लॉगिन पे क्लिक करके इसको एनेबल कर देना है। ये इसीलिए एनेबल करते हैं ताकि भविष्य में अगर आपको Instagram पे आना है, सिर्फ बिना पासवर्ड डाले एक क्लिक में आप Instagram पे आ सकते हैं। इस ऑप्शन को इनेबल करने के बाद आपको पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं है। खैर चलिए जानते हैं कि आपका Instagram का पासवर्ड भूल गए हैं तो कैसे मालूम करते हैं। इसके लिए ये देख सकते हैं पासवर्ड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है करंट पासवर्ड, यानी कि पुराना पासवर्ड आपके पास होगा तभी आप जो है नया पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी आपका दाल गलेगा नहीं, क्योंकि आप तो पुराना पासवर्ड भूल चुके हैं। इसके लिए पेज को जो है बैक कर लेंगे और बिल्कुल बैक कर जाएंगे, आप फिर से अपने प्रोफाइल में आ जाएंगे। इसके बाद फिर से आप थ्री लाइन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे फिर से आप क्लिक करेंगे। इसके बाद इस पेज को आप ऊपर कर देंगे। ऊपर करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है लॉग आउट का, तो लॉग आउट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और लॉग आउट चलिए हम यहाँ पे कर देते हैं। Instagram से लॉग आउट होने के बाद तो आपको इस तरह का कुछ इमेज दिखेगा, आपका प्रोफाइल का फ़ोटो भी आ जाएगा। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं MKP Good Tips, यही यूज़र नेम है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जब मैं पासवर्ड आपको बताऊंगा यही यूज़र नेम आप वहाँ पे आपको मिलेगा। इसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या करेंगे, लॉगिन इनटू अनदर अकाउंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो user name, email ID, mobile number, यह तीनों का प्रयोग करके आप कभी ना कभी Instagram अकाउंट बनाए होंगे। अगर आपको यूज़र नेम मालूम है तो यूज़र नेम यहाँ पे इंटर करेंगे, ईमेल मालूम है ईमेल आईडी इंटर करेंगे। अगर आप मोबाइल नंबर से Instagram अकाउंट बनाए थे वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। तो यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है फॉरगेट पासवर्ड, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर करना है यूज़र नेम या ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर। तो चलिए हम यहाँ पे ईमेल आईडी इंटर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे फाइंड अकाउंट पे हम क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद आपके ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी को यहाँ पे इंटर करेंगे या आपने मोबाइल नंबर दिया होगा, मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को आप इंटर करेंगे। तो चलिए हम अपना ईमेल यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। इस ईमेल पे हम क्लिक करेंगे, ये देखिए ओटीपी आ चुका है।
यही ओटीपी को वहाँ पे इंटर कर देना है। तो चलिए ओटीपी को इंटर कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे चूज your account, अगर एक ही ईमेल आईडी से एक ही अकाउंट आपने बनाया होगा तो एक ही अकाउंट आएगा Instagram का। अगर आपने दो बनाया होगा तो दो यहाँ पे आएगा। तो आपको चूज करना है कौन सा अकाउंट आपको यूज करना है, इस्तेमाल करना है। तो मुझे MKP Good Tips वाला चाहिए तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आप जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं, जो भी आपका मन है, आपका Instagram एक नया पासवर्ड बनाने का, पुराना पासवर्ड आप भूल जाइए, आप वो एक नया पासवर्ड यहाँ पे बना दीजिए। ये पासवर्ड जो है छः लेटर का होना चाहिए, एक कैपिटल देंगे, एक स्मॉल देंगे, एक डिजिट देंगे और एक न्यूमेरिकल देंगे, तो आपका यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बन जाएगा। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, इस तरह का आप पासवर्ड बना सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका नया पासवर्ड एक बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप Instagram पे डायरेक्ट आप लॉगिन हो गए हैं।